हाँ जी सो बेटा जड़ा आज दा साथा लेक्चर है गाल करनी या वेक्यूम गेज दी ठीक है लास्ट राइम आपका की चीज चेक कर देया के कंप्रेशन स्ट्रोक जड़ा हुंदा या ओदे वेच पिस्टन स्लेंडर अर्रेंजमेंट जड़ा हैगा ओदेश कोई लीकेज क्यां देविच ठीक है ओपां चेक कर देया और स्ट्रेंड याँ चाइक्सलेट पूरा दबाख एक्सलेटर पूरा करके अपकी करना सेलफ मारनी आगर केक है गेगी है तो बाद नीडल जड़ी है कर लाएं रीडिंग नोट करना है दूआरा है टेस्ट परफॉर्म करना है तो दो तेन वार आपके टेस्ट प्रफॉर्म जदो कर लिया उस्तो बाद आपका रीडिंग से विचला डिफरेंस मेजर करना अगर ता दो या तेन पी एसाई तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है गा तो यानि कि ता डिजडी गेज है और सोरी ता डिजडी कंप्रेशन स्प्रो किते ना किते लीकेज ہے गी आगर दो तेन रीडिंग से गीचला डिफरेंस पांजी या पांज पी एसाई तो ज्यादा आजनी कि ता में लीकेज है ठीक है फ़गार चाली तो चाली पीएसाई तो नेचे दी रीडिंग आ रही है त्वाप्म की करना है सनूझ करने स्पार प्लयव जगा ते थोड़ा जैंजन ओयल उद्धेवीच पादना स्पार्प प्लयवाली जगादे ठीक है जी औस तो बाद फिर आपा टेस्ट रपीट करना है जेता रीडिंग से विचला डिफ्रेंस द्वारा उन्हाउँ रह रही है ते जानी कि फैंजन देवि क्लियर बेटा आज़े क्लियर ठीक है एविए वीडियो भी पर इसी जड़ा एक्सपरिमेंट पर फॉर्म होया सी देख ली सी सारे ने वीडियो अजी सर ठीक है जी तेस्ट करना यह वैक्यूम गेज टेस्ट थीक है जी एदे वेचे प्रका मां की चैप्र कर देयां कि यहीड़ा वेक्यूम स्ट्रोग होंधा जनी अपना के नियां ओदे वेच कोई लीकेश नहीं है ऑप्मा एस ट्रेस्ट देनाल पता कर साथ दें सो टॉप डेट सेंटर तो बॉटम डेट सेंटर वालनों जानदा या तो ओस दे वेच कोई लीकेज ना होगी ठीक है अगर लीकेज होएगी तो यह वैक्यूम हो प्रॉपर क्रियेट ही नहीं होना अगर कोई लीकेज होगी ठीक है तो एस गेज थी हल्प देना अला पां हो जिड़ा वैक्यूम प्रेशर है गया उन्हों मेजर कर दे ठीक है कदो मेजर करना है सक्षन स्टोक दे वेच जदो पिस्टन टॉप डेट सेंटर तो बॉटम डेट सेंटर वलनों मूव करता है फर्स सो एक्सपेरिमेंट वैक्यूम गेज थी हल्प देनाल ठीक है वैक्यूम गेज एक बड़न टाइप ट्यूब गेज हुंदिया सिंपल जिन्दा प्रेशर गेज हुंदिया सो इदे वेच कोश पैरामीटर से दिते हुए ना तुसी अपनी सक्रीन ते देख दे होंगे एक ग इंजन स्टार्ड जदो हैगा या ते जड़ी साड़ी नीडल हा पंदरह तो लेके ट्वंटी टू ते करीब एस एरिया दे वेच नीडल एक जगा ते स्टिल है गी या तो यानि की साड़ी गड़ी राड़ा वैक्यूम प्रेशर हा वो बिलकुल ठीक है गा ठीक है जी ते अलाग अलाग एक टागरी जाये अगर रेड एरिया देवेच नीडल जा रही है तो यानि की सड़े इंजन देवेच कोई ना कोई प्रॉलम हा उनों की की प्रॉलम आते की तरह है सही हुंदा या देख दें ठीक है उन्सबतों पहले लीगा लागा वीडियो सभी देसरी य या एर फिर मिक्शन सप्लाई कर देया अपां इंटेक वाल्व देवेच वैक्यूम गेज नू लगा दना है ठीक है आधा इंटेक मैनी फोल्ड दी पाइप है घी या ठीक है सो अपां इत्थे इनू रिमूव और के सपाइब नू एदी जगाते अपां वैक्यूम गेज न प्वूंते आन न देखो जेड़ी नौर्मल मोटर लिए है नौर्मल रीडिंग जानी है गी है कित्थों लेगे किते तक का तकरीबं 17 तो लेके बाई तक अगर रीडिंग अंदी है ठीक है इंच आफ मर्कुरी ए जड़ा वैल्यू जितिया हुई है इंच आफ मर्कुरी ठ ठीक है इंचिज ऑफ मरकरी सो अगर ताड़ी सतारा तो लेके बाई तक रीडिंग आ दिया एस एरिया दे वेच रीडिंग आ दिया जदो आपका इंजन स्टार्ट कर लिया ठीक है वेक्यूम गेज लगाती इंटेक मैंनी फोल्ड देवेच उस्तो बाद इंजन स्टार्ट कर प्रॉपर वेक्यूम क्रीयाट कारदा पर इंजन बिलकुल सही है घ्लियर आगा एंजन स्टार्ट कीता जड़ी ता डीव नीडल है गी या ओफ ग्रीन एरिया दे वेच वोल्ड कर दो इंजन स्टार्ट है गाया नीडल एक जगहते स्टिल होगी यानि की इंजन दा वैक्य तुझे जट्व पूंद और शक्राइब पिए एसे सब्सक्राइब टो तेन वार नोट पार निया इंजन ओन करना एठ यह आइडियों करना आइडियों पार इन पूर्ण पारा एक्सलेटर बिल्कुल नहीं दें ठीक है शरफ इंजन ओन करके शड़ दना है ते रीडिंग न डिये देनी दर्म एकदम आपर लिख स्वारा जैघी नीडल है लो ग्रीन अड़्यद होंड पूर में बस इतरा बार मात ग्रीन कर वह उन क्या चाहते हो नहीं नहीं कि प्रेसर और भीक्चर थिए ख्लीर हाँ जी क्लीरा बेटा हाँ जी किसे दा कोई डाउट हो वे हाँ जी